Hello friends, ये है inkscape का ट्यूटोरियल और आज हम inkscape में डिज़ाइन करेंगे इन्फोग्राफिक। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट सुमित और आप देख रहे हैं CREATIVE ART. SUBSCRIBE करें CREATIVE ART channel को, साथ ही इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि चैनल के अपडेट सबको मिलते रहें। inkscape जैसे ही हम ओपन करते हैं एक पेज अपने आप क्रिएट हो जाता है। इस पेज को हमें लैंडस्केप में करना है, तो सबसे पहले हम फाइल में जाएंगे, डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज पे क्लिक करेंगे या कंट्रोल शिफ्ट D press करके भी आप डॉक्यूमेंट प्रॉपर्टीज के पैनल को ओपन कर सकते हो। तो पहले मैं इसको लैंडस्केप कर देता हूँ। डिस्प्ले यूनिट्स में पिक्सल कर देंगे और यूनिट्स में भी मैं इसको पिक्सल कर देता हूँ। साइज में विड्थ में लूँगा 1280 और हाइट में मैं लूँगा 720 और एंटर करके इस पैनल को बंद कर देंगे। तो ये एक लैंडस्केप में हमारे पास पेज आ गया। अब हम इस पेज के ऊपर एक बैकग्राउंड क्रिएट करेंगे। तो यहाँ ऑप्शन है एक स्नैप टू पेज बॉर्डर, इसको हम ऑन करेंगे और यहाँ से रेक्टेंगल टूल लेंगे। यहाँ इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक हम ट्रैक करके लेके आएंगे और एक हमारा बैकग्राउंड क्रिएट हो गया। अब इस बैकग्राउंड में मैं ग्रेडियंट फील्ड दूंगा। रेडियल ग्रेडियंट में क्लिक करेंगे, जी प्रेस करेंगे या फिर आप यहाँ से ग्रेडियंट टूल भी ले सकते हो। सेंटर में मैं कलर दूंगा, यहाँ से मैं कलर ले लेता हूँ #B7C4C8, मैं ये कलर लेता हूँ और ये बाहर वाले पॉइंट में मैं क्लिक करूँगा #6F8A91, इस पर मैंने क्लिक किया जिस तरह से। और अब हम इस बैकग्राउंड को लॉक कर देंगे। तो सबसे पहले मैं इस स्नैप टू पेज बॉर्डर के ऑप्शन को ऑफ कर देता हूं। अब हम लेयर में जाएंगे, लेयर्स में क्लिक करेंगे या कंट्रोल शिफ्ट L press करके भी आप लेयर का पैनल यहाँ लेके आ सकते हो। ये जो हमने बैकग्राउंड क्रिएट किया था ये लेयर 1 पे है। इसका नेम आप चाहो तो चेंज कर सकते हो, डबल क्लिक करके उसका नेम रखेंगे हम infographic और ऐड करेंगे। ये सेकंड लेयर है, हमें इस लेयर पे काम करना है। इस BG layer को हम लॉक कर देंगे। ये देखिए लॉक का आइकन है, इसमें मैंने क्लिक किया और ये लॉक हो गया, ये मूव नहीं होगा। और हम इस इन्फो लेयर को सेलेक्ट करेंगे और इसी में हम काम करेंगे। इस पैनल को चाहे तो आप यहाँ से हटा भी सकते हो, मैं हटा देता हूँ। और 100% जूम के लिए इसको 1 प्रेस करेंगे, ये 100% जूम हो जाता है। अब फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ से रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करता हूँ और कलर मैं यहाँ से रेड ले लेता हूँ, लाल फील कलर, और कंट्रोल प्रेस करते हुए एक स्क्वायर मैंने ड्रॉ किया। थोड़ा सा जूम आउट करूँगा। अब इसको रोटेट करेंगे, एक बार और क्लिक करेंगे, कंट्रोल प्रेस करते हुए इसको रोटेशन हैंडल से रोटेट करेंगे, कुछ इस पोजीशन में लेके आएंगे। सेलेक्ट करते हुए इसको पाथ में जाएंगे, ऑब्जेक्ट टू पाथ करेंगे और अब मैं एक लाइन ड्रॉ करूंगा। इसके बीच में हम एक लाइन लेके आएंगे। तो सिंपली मैं यहाँ से बेजियर पेन टूल सेलेक्ट करता हूँ और एक लाइन में स्ट्रेट लाने के लिए कंट्रोल प्रेस करेंगे और स्ट्रेट एक लाइन आ जाता है और एंटर कर देंगे। तो इस लाइन का जो विड्थ है बहुत कम है। मैं स्ट्रोक स्टाइल में जाऊंगा इसकी विड्थ बढ़ाने के लिए और mm की जगह पिक्सल कर दूंगा और विड्थ को कर देंगे हम 3, एंटर। और इसको ये जो लाइन का जो कलर है मैं इसको येलो कर दूंगा। तो ये स्ट्रोक है, स्ट्रोक का कलर चेंज करने के लिए सिंपली आप शिफ्ट प्रेस करते हुए माउस पॉइंट को जो भी कलर आप सेलेक्ट करोगे उसमें क्लिक कर देंगे। तो मैं येलो सेलेक्ट करता हूँ, ये येलो हो गया। शिफ्ट प्रेस करते हुए इस रेड को भी सेलेक्ट करेंगे, दोनों को अलाइन करेंगे, अलाइन पैनल में जाएंगे, centre on vertical axis, centre on horizontal axis. Make sure relative to में लास्ट सेलेक्टेड होना चाहिए ऑप्शन। डी सेलेक्ट करेंगे। ये जो लाइन है थोड़ा सा लंबा है, थोड़ा सा और छोटा कर लेंगे इसको। शिफ्ट प्रेस करते हुए इसको थोड़ा सा नीचे की तरफ लेके आएंगे। अगर शिफ्ट प्रेस करके करेंगे तो दोनों साइड से ये छोटा हो जाए। तो I think ये ठीक है और मैं अब डी सेलेक्ट करता हूँ। अब यहाँ पे स्नैपिंग जो ऑप्शन है, यहाँ से हम स्नैप टू पाथ और स्नैप कर्व्स नोड दोनों को ऑन रखेंगे और गाइडलाइन के लिए रोलर लेके आएंगे ऊपर से। एक रोलर मैंने यहाँ रखा, एक रोलर और लेके आएंगे यहाँ रखेंगे, एक रोलर लेफ्ट से लेके आएंगे, इस लाइन के ऊपर रखेंगे एक रूलर और लेके आएंगे और इस कॉर्नर पे कुछ इस तरह से। इस रेड का कलर मैं येलो कर देता हूँ या फिर मैं कोई और कलर ले लेता हूँ, ग्रीन, ताकि आपको समझ में आए। और अब हम एक शेप और ड्रॉ करेंगे। मैं रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट करता हूँ। एक रेक्टेंगल मैंने इस तरह से ड्रॉ किया। स्ट्रोक को नन कर देंगे, शिफ्ट प्रेस करके इस एक्स आइकन में क्लिक करेंगे तो स्ट्रोक हट जाता है। और ओपेसिटी को मैं हाफ कर दूंगा इसके, और इसका कलर भी मैं चेंज कर देता हूँ, इसको ब्लू कर देता हूँ और जूम करेंगे। इस ब्लू को ड्रैग करते हुए यहाँ इस गाइडलाइन पर लेके आएंगे, कंट्रोल प्रेस करेंगे और इसको ड्रैग करते हुए यहाँ तक लेके आएंगे, कुछ इस तरह से। जूम आउट करेंगे। अब इस ग्रीन पार्ट को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल डी से इसका डुप्लीकेट करेंगे, शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस ब्लू को भी सेलेक्ट करेंगे, पाथ में जाएंगे, इंटरसेक्शन, इस ब्लू का एक और डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से और उसको फ्लिप करेंगे यहाँ से वर्टिकली। शिफ्ट प्रेस करते हुए इस ग्रीन को भी सेलेक्ट करेंगे, अलाइन करेंगे, अलाइन पैनल में जाएंगे, सबसे पहले अलाइन बॉटम एज करेंगे इसको। अब दोनों ब्लू पार्ट को हम सेलेक्ट करेंगे, शिफ्ट प्रेस करते हुए कंट्रोल डी से इनका डुप्लीकेट करेंगे, पाथ में जाएंगे, यूनियन, शिफ्ट की प्रेस करते हुए और इस ग्रीन को भी सेलेक्ट करेंगे और पाथ में जाएंगे, डिफरेंस। अब इस ब्लू ने इस ग्रीन को यहाँ से दोनों साइड से पंच कर दिया, देख सकते हैं आप। कंट्रोल Z undo करेंगे। अब मैं इन दोनों ब्लू को फिर से सेलेक्ट करूंगा, पाथ में जाएंगे, ऑब्जेक्ट टू पाथ करेंगे, यहाँ से नोड टूल सेलेक्ट करेंगे। उससे पहले मैं इस लाइन को डिलीट कर देता हूँ जूम करके। इस लाइन की अब ज़रूरत नहीं है, इसको डिलीट कर देंगे अब। और यहाँ से नोड टूल सेलेक्ट करेंगे। नोड टूल सेलेक्ट करने के लिए शॉर्टकट की है F2। आप F2 press करके भी आप नोड टूल को सेलेक्ट कर सकते हो। अब इस कॉर्नर से यहाँ क्लिक करेंगे, ये देखिए ये नोड है, इस नोड को पकड़ेंगे यहाँ से और इसको यहाँ लेके आएंगे। मैं भी अभी मैं यहाँ रखता हूँ, थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखाऊं, कुछ इस तरह से मैंने रखा।
ये जो एज है इस ब्लू का, इस गाइडलाइन के ये जो सेंटर है यहाँ पे होना चाहिए। अब इस ब्लू को सेलेक्ट करेंगे, इस नोट से पकड़ेंगे, इसको भी मैं यहाँ लेके आता हूँ कुछ इस तरह से। मैं एक का ब्लू का कलर चेंज कर दूंगा, मैं इसको येलो कर देता हूँ कुछ इस तरह से, आप देख सकते हो। और अब जूम आउट करेंगे। अब जितने भी गाइडलाइन है इनको सेलेक्ट करेंगे, डिलीट कर देंगे, इनकी अब ज़रूरत नहीं है। इनको मैंने सेलेक्ट किया और डिलीट कर देंगे कुछ इस तरह से। अब इन सभी पार्ट्स को मैं सेलेक्ट करता हूं और ओपेसिटी को 100 कर देंगे कुछ इस तरह से। जूम करेंगे फिर से। अब इस ब्लू को सेलेक्ट करेंगे और फील में क्लिक करेंगे। सेकंड ऑप्शन है लीनियर ग्रेडियंट, इसमें क्लिक किया मैंने, जी प्रेस करेंगे या फिर यहाँ से ग्रेडियंट टूल भी आप ले सकते हो। इस डार्क पॉइंट को मैं इस कॉर्नर पे लेके आता हूँ यहाँ, और इसको मैं कर दूंगा 30% ग्रे। और इस पॉइंट को सेलेक्ट करेंगे, इसको मैं यहाँ लेके आता हूँ, ये भी यहाँ ठीक है, और इसको मैं कर दूंगा वाइट। अब इस येलो को सेलेक्ट करेंगे, लीनियर ग्रेडियंट में क्लिक करेंगे। देखिए जो हमने कलर यहाँ पे फील किया था, ग्रेडियंट का कलर बनाया था, वो यहाँ है। यहाँ सिंपली मैंने क्लिक किया, जी प्रेस करेंगे या फिर ग्रेडियंट टूल ले सकते हो आप सेलेक्ट करके। ये देखिए ये है डार्क पॉइंट, इसको मैं इस कॉर्नर पे लेके आता हूँ और इस लाइट पॉइंट को मैं यहाँ लेके आता हूँ कुछ इस तरह से। अब मैं इस ग्रीन पार्ट का वो भी ग्रेडियंट फील्ड दूंगा, कलर भी चेंज कर देंगे इसका। तो सिंपली लीनियर ग्रेडियंट में क्लिक करेंगे, जी प्रेस करेंगे, इन दोनों पॉइंट्स को शिफ्ट की प्रेस करते हुए सेलेक्ट कर लेंगे और कलर प्लेट में आएंगे। मैं यहाँ से कलर लूंगा बिल्कुल लाइट सियान #80 E5FF, इसमें मैं क्लिक करता हूँ। एक डबल क्लिक करके यहाँ पे पॉइंट बनाएंगे और एक डबल क्लिक करके यहाँ पे भी पॉइंट बनाएंगे। इन दोनों पॉइंट को शिफ्ट की प्रेस करते हुए सेलेक्ट कर लेंगे और इसको और लाइट कर देंगे। मैं और इसको सियान लाइट कर देता हूँ, #AAEEFF, इसमें क्लिक किया मैंने कुछ इस तरह से। और इसको मैं थोड़ा सा और डार्क कर देना चाहता हूँ, थोड़ा सा डार्क कर देंगे, #FFDDFF, इस पर मैंने क्लिक किया कुछ इस तरह से। और अब हम इसमें ड्रॉप शेडो भी इफेक्ट देंगे। तो मैं इस पार्ट को सेलेक्ट करता हूँ, फिल्टर में जाएंगे, शेडो एंड ग्लो में जाएंगे और ड्रॉप शेडो में क्लिक करेंगे। ये ड्रॉप शेडो का पैनल आ गया। लाइव प्रीव्यू को क्लिक करेंगे, ये देख सकते हो आप ड्रॉप शेडो आ रहा है। तो मैं इसको थोड़ा सा और बाहर की तरफ करूंगा, मैं इसको वर्टिकली इसको थोड़ा सा बाहर की तरफ कर रहा हूँ। अब मैं चाहता हूँ थोड़ा सा और ब्लर मैं बढ़ा दूँ, तो सिंपली इस ऑप्शन पे मैंने 2 की जगह 3 कर दिया। इसको अपडेट कर देते हैं, यहाँ पे एक बार क्लिक और करते हैं, ठीक है, कुछ इस तरह से देख सकते हो आप। और अप्लाई में क्लिक करेंगे और इसको क्लोज कर देंगे इस पैनल को। अब इस पार्ट में हम ड्रॉप शेडो इफेक्ट देंगे। सिंपली मैंने इसको सेलेक्ट किया, फिल्टर में जाएंगे, फिर से शेडो एंड ग्लो और ड्रॉप शेडो में क्लिक किया मैंने। लाइव प्रीव्यू में क्लिक करेंगे, ये देखिए ड्रॉप शेडो आ रहा है। मैं इस शेडो का जो कलर है थोड़ा सा मैं डार्क कर देता हूँ, कुछ इस तरह से अपडेट करेंगे, कुछ इस तरह से। और इसका ब्लर को मैं थोड़ा सा और कम कर देना चाहता हूँ, 1.5 करके देखते हैं, अपडेट करेंगे, यस, कुछ इस तरह से, और अप्लाई कर देंगे कुछ इस तरह से। अब हम यहाँ पे कुछ टेक्स्ट भी रखेंगे और आइकन और नंबर, तो मैं कुछ टाइप कर लेता हूँ। तो यहाँ से मैं टेक्स्ट टूल लूँगा और टाइप करेंगे इन्फोग्राफिक। इन्फोग्राफिक मैंने टाइप किया, इसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और इसको अपर केस में कर देंगे। एक्सटेंशन में जाएंगे, टेक्स्ट में चेंज केस और यहाँ से अपर केस। तो इस तरह से अपर केस हो गया। अब इसका जो फॉन्ट है मैं थोड़ा सा बोल्ड भी कर दूंगा। फिर से इसको सेलेक्ट करेंगे, और टेक्स्ट में जाएंगे, टेक्स्ट एंड फॉन्ट में क्लिक करेंगे या शिफ्ट कंट्रोल टी प्रेस करके भी आप ये पैनल यहाँ ला सकते हो। मैं थोड़ा सा बोल्ड फॉन्ट लूँगा, मैं हेल्वेटिका ले लेता हूँ। मैं यहाँ से हेल्वेटिका ब्लैक सेमी को क्लिक करता हूँ और अप्लाई कर देता हूँ कुछ इस तरह से। और अब मैं इस टेक्स्ट को यहाँ लेके आऊँगा। इस टेक्स्ट को थोड़ा सा और छोटा कर लेंगे, कंट्रोल प्रेस करते हुए मैं थोड़ा सा और छोटा कर देता हूँ। थोड़ा सा जूम करेंगे और इसको मैं कुछ इस पोजीशन में रखता हूँ। यहाँ एक बार और क्लिक करेंगे। ये जो सेंटर पॉइंट है, मैं जूम करके दिखाऊं आपको, ये जो सेंटर पॉइंट है इसको मैं ड्रैग करके इस टेक्स्ट के इस कॉर्नर में लेके आता हूँ और इसको रोटेट कर लेंगे कुछ इस तरह से और इसको यहाँ रखेंगे। जूम आउट करेंगे और मैं एक नंबर भी यहाँ रखूँगा, तो फिर से हम टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट करेंगे, नंबर टाइप करेंगे 01, सेलेक्ट करेंगे। इसको भी मैं हेल्वेटिका ब्लैक सेमी कर दूंगा। ये बोल्ड फॉन्ट है और काफ़ी अच्छा फॉन्ट है। इस नंबर को मैं यहाँ लेके आता हूँ और कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए थोड़ा सा बड़ा करेंगे इसको और एक बार और क्लिक करके इसको भी मैं रोटेट कर देता हूँ कुछ इस तरह से। इस टेक्स्ट का कलर जो है मैं इसको ग्रे कर दूंगा 70% कुछ इस तरह से। अब आ जाते हैं इस तरफ, मैं एक आइकन ड्रॉ कर लेता हूँ। मुझे यहाँ एक आइकन रखना है, तो सिंपली मैं एक एलिप्स टूल सेलेक्ट करता हूँ, एक परफेक्ट राउंड शेप और एक रेक्टेंगल भी मैंने ड्रॉ किया कुछ इस तरह से। रेक्टेंगल का जो कॉर्नर है उसको मैं राउंडेड कर देता हूँ कुछ इस तरह से और इसको ड्रैग करके यहाँ लेके आता हूँ। दोनों को सेलेक्ट करेंगे, दोनों को पहले अलाइन करेंगे, align centre on vertical axis, इसको वर्टिकली अलाइन किया हमने। इस राउंड शेप का एक और डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से, उसको मैं कर देता हूँ रेड और उसकी जो ओपेसिटी है उसको कम कर देंगे। मैं पहले टेक्स्ट एंड फॉन्ट का ये जो पैनल है इसको हटा देता हूँ और ओपेसिटी में जाएंगे, ओपेसिटी को हाफ कर देंगे। कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए थोड़ा सा इसको मैं बड़ा कर लेता हूँ, मे भी इतना। शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस ग्रे को भी सिलेक्ट करेंगे, पाथ में जाएंगे, डिफरेंस। अब इस ग्रे का एक और डुप्लीकेट कर लेते हैं और उसको कर देंगे फ्लिप, इसका कलर चेंज कर देंगे, मैं कर दूंगा ऑरेंज और थोड़ा सा स्ट्रेच कर लेंगे। शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस हैंडल से पकड़ते हुए कुछ इस तरह से, और कंट्रोल की प्रेस करते हुए थोड़ा सा और नीचे लेके आएंगे। यहाँ शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस ग्रे को भी सेलेक्ट करेंगे, पाथ में जाएंगे डिफरेंस कुछ इस तरह से। थोड़ा सा इसको कम कर लेते हैं। मैं स्नैप टू पाथ और स्नैप कर्व्स नोड दोनों को ऑफ कर देता हूँ भी, कुछ इस तरह से। दोनों को सेलेक्ट किया, कंट्रोल जी से ग्रुप कर लेंगे और इसको यहाँ लेके आएंगे। कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए छोटा कर लेंगे कुछ इस तरह से। अब यहाँ पे भी कुछ टेक्स्ट रखेंगे, मैं कुछ डमी टेक्स्ट रखूंगा यहाँ पे। तो इंकस्केप में एक और अच्छी बात है कि आपको डमी टेक्स्ट भी इसमें मिल जाता है। डमी टेक्स्ट के लिए एक्सटेंशन में जाएंगे, टेक्स्ट में जाएंगे और यहाँ पे है लॉरेम इप्सम, इसमें क्लिक करेंगे लॉरेम इप्सम में, और लाइव प्रीव्यू में मैं क्लिक करता हूँ, कुछ टेक्स्ट आ जाएगा। वैसे आप अपने हिसाब से यहाँ पे पैराग्राफ वगैरह सेट कर सकते हो। अब ये अप्लाई कर देता हूँ मैं और क्लोज कर देता हूँ। ये कुछ आगे टेक्स्ट, और पहले मैं इसको छोटा कर लेता हूँ इस तरह से। इसके जो फॉन्ट है वो भी मैं चेंज कर दूंगा। फिर से मैं टेक्स्ट में जाऊंगा और टेक्स्ट एंड फॉन्ट में क्लिक करेंगे। इस बार सेरिफ मैं लूँगा, सेरिफ में मैं बोल्ड ले लेता हूँ और अप्लाई करेंगे। इसको मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसकी जो फॉन्ट की साइज़ है मैं थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश करता हूँ। इसके जो टेक्स्ट है उसको थोड़ा सा बड़ा कर देना चाहता हूँ। अप्लाई करेंगे, थोड़ा सा बड़ा हो गया और इसको थोड़ा और छोटा कर लेंगे कुछ इस तरह से। तो मैं इसको यहाँ रखना चाहता हूँ, पर ये ज़्यादा ही छोटा फॉन्ट हो रहा है, और छोटा कर लेते हैं इसको पहले, फिर इसके फॉन्ट की साइज़ को हम बड़ा कर देंगे। तो पहले मैं इसकी जो लाइन दो ही है, मैं इसकी लाइन को बढ़ा देता हूँ। मैं यहाँ पे क्लिक करके एंटर कर देता हूँ, फिर यहाँ क्लिक करके एक बार और एंटर कर देता हूँ, तीन लाइन ठीक है। और सेलेक्ट करके मैं 10 करके देखता हूँ इसको। I think ये ठीक है।
और सबको सेलेक्ट करके मैं फिर से सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए प्रेस करके हम सेलेक्ट करेंगे और इनको अलाइन करेंगे। तो मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ अलाइन सेंटर में और इसको थोड़ा सा और छोटा कर लेंगे कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस तरह से यहाँ लेके आएंगे और छोटा कर लेते हैं। चलिए एक बार और क्लिक करके इसको भी रोटेट कर लेंगे कुछ इस तरह से और थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। इसको यहाँ रखेंगे इस तरह से और अब इसको जूम आउट कर लेते हैं। सेलेक्ट करेंगे, ड्रैग करके मैं यहाँ रखना चाहता हूँ इसको और इसका एक डुप्लीकेट कर लेंगे कंट्रोल डी से, इसको यहाँ लेके आएंगे और इस फर्स्ट वाले को मैं ग्रुप कर लेता हूँ, कंट्रोल जी से ग्रुप कर लेंगे। अब इसमें हमें सिर्फ आइकन और नंबर और कलर चेंज करना है। तो पहले मैं एक और आइकन ड्रॉ कर लेता हूँ। एक रेक्टेंगल टूल मैंने सेलेक्ट किया और इस तरह से रेक्टेंगल को ड्रॉ किया। कॉर्नर हमें राउंडेड रखा है दोनों साइड में और इस पैनल को मैं हटा देता हूँ और इसकी ओपेसिटी को मैं 100 कर देता हूँ। इसका थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं। चलिए इसका एक डुप्लीकेट और करेंगे कंट्रोल डी से, उसको एक बार और क्लिक करके रोटेट कर लेंगे। दोनों को सेलेक्ट करेंगे शिफ्ट प्रेस करते हुए, कंट्रोल डी से दोनों को डुप्लीकेट किया, कंट्रोल प्रेस करते हुए फिर से इनको रोटेट कर लेंगे कुछ इस तरह से। अब इन सबको सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद पाथ में जाएंगे और कंबाइन करेंगे, या कंट्रोल के से भी आप शॉर्टकट किया है कंट्रोल के, उससे प्रेस करके भी आप कंबाइन कर सकते हो। अब मैं एलिप्स टूल सेलेक्ट करता हूँ और एक कंट्रोल प्रेस करके परफेक्ट राउंड शेप उसको मैं रेड कर देता हूँ। शिफ्ट प्रेस करते हुए इस ऑरेंज को भी सेलेक्ट करेंगे, अलाइन करेंगे centre on vertical axis, centre on horizontal axis, कुछ इस तरह से डी सेलेक्ट करेंगे और इस रेड का एक और डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से, शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस ऑरेंज को भी सेलेक्ट करेंगे। अब पाथ में जाएंगे, डिफरेंस, इस रेड का एक और डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से, उसको कर देंगे ग्रीन, कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए थोड़ा सा छोटा कर लेंगे सेंटर से। यस, कुछ इस तरह से। I think इतना ठीक है। शिफ्ट की प्रेस करते हुए रेड को भी सेलेक्ट करेंगे, पाथ में जाएंगे डिफरेंस। अब हम पूरा सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी से ग्रुप कर देंगे और इसका कलर मैं कर दूंगा ग्रे 70%। एक और डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से, उसको कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए सेंटर से छोटा कर लेंगे। इसका एक और डुप्लीकेट करेंगे कंट्रोल डी से, कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए सेंटर से छोटा कर लेंगे। इसको मैं यहाँ रखता हूँ और सबसे छोटा जो गियर है इसको मैं यहाँ रखता हूँ। ये हुआ हमारा गियर आइकन। सबको सेलेक्ट किया मैंने, कंट्रोल जी से ग्रुप कर देंगे और इसको मैं यहाँ लेके आता हूँ। अब जो ये आइकन है इसको डिलीट कर देंगे। सिंपली मैंने सेलेक्ट किया और डिलीट कर देंगे और इसको मैं यहाँ रखूँगा। कंट्रोल और शिफ्ट की प्रेस करते हुए छोटा कर लेंगे, इसको यहाँ रखेंगे, थोड़ा सा जूम करेंगे, थोड़ा सा और छोटा कर लेते हैं। यस, कुछ इस तरह से। अब नंबर को सेलेक्ट करेंगे, टी प्रेस करेंगे या फिर यहाँ से टेक्स्ट टूल लेंगे। मैं टी प्रेस कर रहा हूँ, एडिट करेंगे इसको। मैं 2 यहाँ पे टाइप करता हूँ और एक चीज़ और, इसको अनग्रुप करेंगे पहले कंट्रोल शिफ्ट जी प्रेस करते हुए। ये जो टेक्स्ट का कलर है मुझे ब्लैक अच्छा नहीं लग रहा है तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, थोड़ा सा जूम करेंगे और इसको थोड़ा सा रोटेट भी कर लेंगे। थोड़ा सा मैं इसको रोटेट करके इस तरह से लेके आता हूँ। इसका कलर भी मैं चेंज कर दूंगा। तो मैं ड्रॉपर सेलेक्ट करूंगा, इसमें कलर फील के लिए मुझे इस तरह का कोई कलर चाहिए। तो ये देखिए आप, ये जो टूल मेनू आ रहा है सबसे नीचे ये देखिए ये एरो है, इसमें क्लिक करेंगे तो इसमें ड्रॉपर का ऑप्शन है। इसमें मैंने ड्रॉपर ले लिया, या F7 press करके भी आप ड्रॉपर को ले सकते हो। अब मैं यहाँ से ये कलर पिक कर लेता हूँ कुछ इस तरह से। जूम आउट करेंगे और इसको सेलेक्ट करके सबको कंट्रोल जी से ग्रुप कर देंगे। अब आ जाते हैं यहाँ, इस सियान का कलर चेंज कर देंगे हम। जी प्रेस करेंगे या फिर यहाँ से ग्रेडियंट टूल में भी आप क्लिक कर सकते हो। इन दोनों पॉइंट्स को हम शिफ्ट की प्रेस करते हुए सेलेक्ट करेंगे और मैं चाहता हूँ यहाँ से लेमन कलर दूँ ये, तो मैं यहाँ क्लिक करता हूँ और सेंटर के दोनों पॉइंट को भी सेलेक्ट करेंगे, शिफ्ट की प्रेस और लाइट कर देंगे इसको। मैं यहाँ क्लिक करता हूँ, मैंने ये कलर लिया है सबसे लाइट #EEFFA।
और यहाँ के लिए मैंने लिया है #DDFFSS। I think SS है या 55, I think 55 है। और अब मैं इस टेक्स्ट का थोड़ा सा इसको भी रोटेट कर लेंगे। चलिए एक और बार क्लिक किया, थोड़ा सा रोटेट करके इस तरफ लेके आए नीचे। और ड्रॉपर के लिए मैं F7 press करूंगा। ये देखिए माउस के कर्सर में ड्रॉपर का आइकन आ रहा है और ये कलर मैं यहाँ से पिक कर लेता हूँ। अगर ये कलर थोड़ा सा और लाइट दिख रहा है आपको तो उसको थोड़ा सा डार्क भी कर सकते हैं। यहाँ देखिए HSL का ऑप्शन है, ये फील में आप L column में आके थोड़ा सा इसको डार्क कर देंगे तो ये थोड़ा सा डार्क हो जाएगा। और डार्क करना चाहे और डार्क कर सकते हो आप। यार मेरे को इतना ठीक लग रहा है। और अब इसको भी डुप्लीकेट करेंगे। सेलेक्ट किया मैंने, कंट्रोल D से डुप्लीकेट। उस डुप्लीकेट को मैं थोड़ा सा और नीचे लेके आता हूँ और इसको मैं सेलेक्ट करके कंट्रोल G से ग्रुप कर देता हूँ। अब इसमें भी एक आइकन की ज़रूरत है, एक और आइकन हम ड्रॉ कर लेते हैं। मैं इस तरह से एक रेक्टेंगल ड्रॉ करता हूँ, एक एनवेलप हम ड्रॉ करेंगे, एनवेलप का आइकन। अब मैं एक ट्रायंगल ड्रॉ करूँगा जिसके लिए मैं पॉलीगन टूल सेलेक्ट करता हूँ, कॉर्नर 3 रखेंगे और एक मैं कंट्रोल प्रेस करके ट्रायंगल ड्रॉ किया मैंने। उसका कलर मैं रेड कर देता हूँ और उसको मैं यहाँ लेके आता हूँ। थोड़ा सा छोटा कर लेंगे कुछ इस तरह से और स्ट्रेच कर लेंगे इसको शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस तरह से। दोनों को सेलेक्ट करेंगे, अलाइन करेंगे, अलाइन एंड डिस्ट्रीब्यूट में जाके centre on vertical axis, vertically align हो गया। अब इस ग्रीन को सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल डी से एक डुप्लीकेट करेंगे। शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस रेड को भी सेलेक्ट करेंगे, पाथ में जाएंगे, इंटरसेक्शन। इस रेड का एक और डुप्लीकेट मैं करूंगा कंट्रोल डी से, उसका कलर मैं कर देता हूं ब्लू और एक स्टेप नीचे ले जाएंगे रेड के नीचे, थोड़ा सा जूम करेंगे और इस रिसाइज हैंडल से पकड़ेंगे, इसको थोड़ा सा बाहर कर देंगे। मैं इतना बाहर करता हूँ। शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस ग्रीन को भी सेलेक्ट करेंगे, पाथ में जाएंगे, डिफरेंस। अब पूरा सेलेक्ट करके कंट्रोल जी से ग्रुप कर लेंगे और इसको 70% मैं ग्रे कर दूंगा। अब इस आइकन की हमें ज़रूरत नहीं है, इसको डिलीट कर देते हैं और इस आइकन को मैं छोटा कर लेता हूँ और यहाँ रखता हूँ। थोड़ा और छोटा कर लेंगे, इस कुछ इस तरह से। अब इस तरफ आ जाते हैं, इस नंबर को चेंज कर देते हैं। एडिट करने के लिए T press करेंगे सेलेक्ट करते हुए और मैं 3 कर देता हूँ इसको। मैंने 3 कर दिया और इसका कलर मैं चेंज कर दूंगा। G press करेंगे, थोड़ा सा जूम आउट करेंगे। अब G press किया मैंने और बाहर के दोनों पॉइंट्स को मैंने सेलेक्ट किया। कलर आप अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हो। मैं यहाँ पे लूँगा पिंक, लाइट पिंक कर देता हूँ मैं इसको, या थोड़ा सा डार्क। मैं #D35F8D ये कलर मैंने लिया। अंदर के दोनों पॉइंट्स को शिफ्ट की प्रेस करते हुए सेलेक्ट करेंगे और लाइट कलर लेंगे, लाइट पिंक #E9AFC6 ये कलर मैंने लिया कुछ इस तरह से। और इस टेक्स्ट का कलर भी मैं पिंक कर दूंगा कुछ इस तरह से। अब इन सबको ग्रुप करेंगे एक एक करके, कंट्रोल जी से ग्रुप, और इसको भी सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से, कंट्रोल जी से ग्रुप, और इस ब्लू को भी सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी से ग्रुप। तीनों सेलेक्ट करेंगे कुछ इस तरह से और इनकी जो गैपिंग है बीच की वो इक्वल करेंगे। अब डिस्ट्रीब्यूट के पैनल में आएंगे या नीचे राइट साइड में नीचे इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, vertical gaps between object equal. मैंने इसमें क्लिक किया और कंट्रोल जी से इसको ग्रुप कर लेंगे। अब हम लेयर में जाएंगे, फिर से लेयर पैनल में जाएंगे और ये जो बीजी लेयर है इसको अनलॉक कर देंगे। अब इसको अलाइन करेंगे। पहले मैंने इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया, शिफ्ट की प्रेस करते हुए इस बैकग्राउंड को भी सेलेक्ट करेंगे। अलाइन एंड डिस्ट्रीब्यूट के पैनल में आएंगे, centre of vertical axis, centre of horizontal axis.
तो फ्रेंड्स, कंप्लीट हुआ हमारा इन्फोग्राफिक। I hope कि ये ट्यूटोरियल आपको बहुत पसंद आया होगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। और किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन हो, कोई इशू हो, मेरे कमेंट बॉक्स पे आप कमेंट कर सकते हैं। अगले इंकस्केप के ट्यूटोरियल में हम कुछ और नया डिज़ाइन करना सीखेंगे। Thanks for watching.